हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे बीएससी सेकेंड ईयर में अपना जो टॉपिक चल रहा है उसको आगे बढ़ाते हैं, ठीक है ना। जिसमें लास्ट टाइम अपन ने किया था जूल टॉमसन प्रसार के द्वारा शीतलन किया था। आज का जो अपना टॉपिक होगा वो है रुद्धोष्म विचुंबकन के द्वारा शीतलन। रुद्धोष्म विचुंबकन के द्वारा शीतलन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान देना। इस टॉपिक को मैं दो वीडियो में विभाजित करूंगा। पहले वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि उपकरण क्या है और इसका प्रोसेस क्या है, यानी विधि क्या है। और सेकंड वाले वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे इसकी थ्योरी की बात करेंगे, सिद्धांत की बात करेंगे, ठीक है ना। तो थोड़ा सा ध्यान देना, कोई इतना हार्ड नहीं है। सबसे पहले देखो जूल टॉमसन, यानी टॉपिक लिखता हूं मैं, टॉपिक क्या है, रुद्धोष्म विचुंबकन के द्वारा शीतलन, के द्वारा शीतलन, ठीक है ना, यानी कूलिंग बाय Adiabatic Demagnetisation, ठीक है। तो देखो जूल टॉमसन प्रसार के अंदर गैसों का जो गैसों को का टेम्परेचर 0.8 के आसपास प्राप्त किया जा सकता है, 0.8 केल्विन के आसपास प्राप्त किया जा सकता है। अगर इससे कम टेम्परेचर प्राप्त करना हो आपको तो आप जूल टॉमसन प्रसार से या जूल टॉमसन एक्सपेंशन से प्राप्त नहीं कर पाते हैं। तो फिर एक वैज्ञानिक था डिबाई और वह गाउक, डिबाई व गाउक ने सबसे पहले यह बताया था कि इस प्रोसेस के द्वारा रुद्धोष्म विचुंबकन के द्वारा शीतलन भी आप प्राप्त कर सकते हो। उन्होंने क्या बताया, उन्होंने क्या बताया कि जब किसी अनुचुंबकीय लवण, क्या बताया मैंने, अनुचुंबकीय, अनुचुंबकीय यानी पैरामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक लवण को जब आप चुंबकित करते हो, जब आप क्या करते हो, चुंबकित करते हो, तो इनका ताप बढ़ता है। लेकिन जब इसको आप विचुंबकित करते हो, विचुंबकित करते हो, विचुंबकित करते हो तो ताप क्या हो जाता है, कम हो जाता है। इसी को बोलते हैं मैग्नेटोकैलोरिक इफेक्ट बोलते हैं, चुंबक ऊष्मीय प्रभाव बोलते हैं। क्या कहा मैंने, मैग्नेटो कैलोरिक इफेक्ट। देखो ये यहां तक इतना कोई खास बात हुई नहीं है, फिलहाल तक मैंने ये बात बताई है कि जब किसी अनुचुंबकीय लवणों का विचुंबकन करते हैं तो उनका टेम्परेचर कम हो जाता है, चुंबकन करते हैं तो उनका टेम्परेचर बढ़ जाता है, और इसी को बोलते हैं चुंबकीय ऊष्मीय प्रभाव बोलते हैं। ठीक बात है। आजकल क्या है कि बहुत ज़्यादा चुंबकीय क्षेत्र अप्लाई करके बहुत ज़्यादा चुंबकीय क्षेत्र अप्लाई करके टेन की पावर माइनस सिक्स केल्विन तक का टेम्परेचर प्राप्त कर लिया गया है। टेन की पावर माइनस सिक्स केल्विन तक का टेम्परेचर प्राप्त कर लिया गया है। तो देखो मैंने, हाँ एक छोटी सी बात रह गई, मैंने यहाँ पर बोला था अनुचुंबकीय लवण। अनुचुंबकीय लवण के रूप में आप फिटकरी काम में ले सकते हो। फिटकरी यानी पोटास एलम, और पोटास एलम का सूत्र अगर फॉर्मूला रासायनिक सूत्र याद करना चाहो तो K two S O four A L two S O four का होल थ्राइस, या फिर आप गैडोलियम सल्फेट, गैडोलियम सल्फेट काम में, गैडोलिनियम सल्फेट काम में ले सकते हो। ठीक है, मेरे हिसाब से यहां तक आपने ये सीखा है कि मैग्नेटोकैलोरिक इफेक्ट क्या है। अब मैं इस वीडियो के अंदर बात करूंगा कि रुद्धोष्म विचुंबकन जो के द्वारा शीतलन करते हैं उसका उपकरण कैसा है। उपकरण तो उपकरण के लिए कोई खास नहीं है, इसमें एक नली ए होती है। तो ये देखो एक नली नहीं होती है, एक पात्र टाइप होता है ए, ए कोई पात्र है, ये ले लिया मैंने, पात्र ए ले लिया। अच्छा, इसका संबंध, इसका संबंध एक टी आकार की नली से कर देते हैं। किससे करते हैं? टी आकार की नली से करते हैं। ये टी आकार की नली है। ठीक बात समझ आ गई। इस पात्र का नाम बताया मैंने, ए पात्र लिया। फिर बाद में देखो इसके अंदर अपन वो अनुचुंबकीय लवण रखते हैं। ये क्या आपका रखा, अनुचुंबकीय लवण रख दिया आपने। ये बाद में लिखेंगे, एक बार लिखना है वो बाद में लिखेंगे। फिर इसको एक ड्यूअर फ्लास्क के अंदर रखते हैं। इस पात्र ए को ये कि कोई ड्यूअर फ्लास्क है, ड्यूअर फ्लास्क के अंदर ये डाल देते हैं हीलियम। क्या डाल देते हैं? हीलियम डाल देते हैं, या ऐसे बोलो लिक्विड हीलियम डाल देते हैं। चलो ये कर दिया। और इस पात्र को एक दूसरे पात्र के अंदर रख देते हैं जो कि ड्यूअर फ्लास्क नहीं है, कोई दूसरे टाइप का पात्र है। तो ये रखा। थोड़ा देखो इसकी उस पर मत जाना है किस प्रकार का बनाया है, इसको समझने की कोशिश करना। इसके अंदर डाल देते हैं, क्या डालते हैं इसके अंदर डालते हैं लिक्विड हाइड्रोजन। इसके अंदर डाला ये लिक्विड हाइड्रोजन डाला। फिर जैसा कि शुरुआत में आपने अपने बात की, की थी कि इस पर चुंबकीय क्षेत्र अप्लाई करेंगे अपन, और जब चुंबकीय क्षेत्र अप्लाई करेंगे तो अनुचुंबकीय लवण जो है वो क्या हो जाएगा, चुंबकित हो जाएगा। चुंबकीय क्षेत्र अप्लाई करने के लिए अपन को क्या चाहिए, चुंबकीय क्षेत्र अप्लाई करने के लिए दो चुंबकीय ध्रुव रख देते हैं, ठीक है ना। तो ये एक चुंबकीय ध्रुव रखता हूं ये रखा और ये दूसरा चुंबकीय ध्रुव रखा। ये माना कि एन है और ये क्या है, एस है। आप थोड़ा समझो, देखो क्या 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 कुछ कर दिया मैंने। क्या बताया कि ये जो है ये है आपका अनुचुंबकीय लवण है, और अनुचुंबकीय लवण के रूप में क्या हो सकता है, गैडोलिनियम सल्फेट या फिटकरी हो सकती है। फिर बाद में देखो ये ये जो आपकी जो पात्र ए है इसके चारों तरफ कुंड, ये कुंडलियां लपेटी हुई होती हैं, इनको बोलते हैं तापमापक कुंडली। तापमापक कुंडली इसलिए बोलते हैं क्योंकि जैसे ही टेम्परेचर में परिवर्तन होगा तो इन कुंडलियों के द्वारा अपन चुंबकीय प्रवृत्ति मापते हुए क्या माप लेते हैं, टेम्परेचर मापा जा सकता है। तो यह है तापमापक कुंडली, ये भी समझ में आ गया होगा। इसके बाद में इस पात्र का संबंध इस टी नली से कर रखा है। इस साइड से तो इसमें डालते हैं द्रव हीलियम, क्या डालते हैं, द्रव हीलियम डालते हैं। और ये जो साइड है इसके द्वारा अपन करते हैं निर्वात। जब कभी ए के अंदर निर्वात करना हो तो अपन क्या करेंगे, उस साइड से निकाल देंगे, ठीक बात है। फिर बाद में दो तीन बात और रह गई, मैंने क्या बताया इसमें ये क्या डाल रखा है, ये लिक्विड है। तो यहां मैंने बात की ये द्रव हीलियम है, ये क्या है, द्रव हीलियम है, लिक्विड हीलियम है। और फिर बाद में इसके बाद में ये पात्र कैसा था, ये जो पात्र है इसको मैंने बोला था ड्यूअर फ्लास्क, ड्यूअर फ्लास्क, ठीक बात ना। फिर बाद में बाहर वाले ये ये क्या है, तो इसके लिए मैंने बोला था द्रव एच टू या द्रव हाइड्रोजन। तो ये अपना उपकरण हो चुका है। एक बार दोबारा सुनो, ये कोई नलिका ए है, नलिका ए के अंदर आपने क्या अनुचुंबकीय लवण लिया है, अनुचुंबकीय लवण के रूप में गैडोलिनियम सल्फेट, पोटासियम यानी फिटकरी हो सकती है। फिर इसका संबंध किससे करते हैं, ये एक टी नली है, ये कैसी नली है, टी आकार की एक नली है, इससे कर देते हैं। टी नली का संबंध एक साइड से तो लिक्विड हीलियम से होता है और दूसरी साइड से किससे होता है, निर्वात, या निर्वात करने के लिए गैस बाहर निकालते हैं। इसके बाद मैंने क्या बताया था, इसको अपने एक ड्यूअर फ्लास्क में रखते हैं और उस ड्यूअर फ्लास्क के अंदर ये क्या है, ये क्या है, ये द्रव हीलियम है। बात समझ आ गई सबके। इसके बाद में बात करते हैं, ये इस ड्यूअर फ्लास्क को किसमें रखते हैं, एक ऐसे पात्र में रखते हैं जिसमें पहले से ही क्या है, द्रव एच टू है। और इस पूरे सिस्टम को किसमें रख देते हैं, दो चुंबकीय ध्रुवों के बीच में रख देते हैं। तो यह उपकरण आपके समझ में आया होगा, ठीक बात है ना, कोई नई बात नहीं है, बात समझ में आ गई सबके। फिर एक ये तापमापक कुंडली का थोड़ा सुन लो। ये जो डॉट डॉट लाइन कर रखी है, जैसे ये ए है, इसके चारों तरफ यूं कुंडलियों को लपेट देते हैं और इन कुंडलियों के द्वारा कुंडलियों के द्वारा अपन क्या मापते हैं, टेम्परेचर का मेजरमेंट करते हैं। तो ये है तापमापक कुंडलियां हैं। टेम्परेचर किसका टेम्परेचर, कि इसके अंदर टेम्परेचर किस प्रकार से परिवर्तित हो रहा है। तो ये तो भाई पहला भाग हुआ इसका कि उपकरण क्या है। अब देखो इसकी विधि क्या है।
विधि में डायग्राम वही काम में लेंगे, दोबारा डायग्राम नहीं बनाएंगे। आप देखो शुरुआत करो कैसे करते हैं हम। तो शुरुआत में सबसे पहले अपना ये पात्र ए है, इसके अंदर अनुचुंबकीय लवण लिया, अनुचुंबकीय लवण लिया। फिर बाद में क्या करते हैं, द्रव हीलियम प्रवाहित करते हैं। द्रव हीलियम इसमें डाल दिया तो इस अनुचुंबकीय लवण का टेम्परेचर इस द्रव हीलियम के बराबर हो जाएगा, ठीक, बराबर हो जाएगा। प्रवाहित करते हैं तो द्रव हीलियम के बराबर हो गया। फिर बाद में एक छोटी सी बात रह गई कि ये, ये हाइड्रोजन, ये हीलियम लेने का मकसद क्या था? मकसद केवल इतना था कि इसका जो संबंध है वो एटमॉस्फेयर से कट जाए, यानी एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर ज़्यादा होता है, इसका कम होता है, तो इसका संबंध अलग रखेंगे, यानी ताप प्रवणता उत्पन्न करने के काम में आती है। आप देखो दोबारा सुनो, द्रव हीलियम इसमें डाल दी तो इस लवण का टेम्परेचर क्या हो गया आपका, <coughs> टेम्परेचर कम हो जाएगा। अब अपन क्या करते हैं कि एन और एस या फिर यूं बोलो चुंबक के क्षेत्र अप्लाई करते हैं। चुंबक के क्षेत्र अप्लाई करेंगे तो इसका टेम्परेचर बढ़ेगा। थोड़ी देर पहले मैंने बात की थी कि किसी, अ, अनुचुंबक के लवण को या किसी भी, अ, अ, जैसे लोह चुंबक है उनको भी अगर आप चुंबकित करते हो तो टेम्परेचर बढ़ता है, तो इसका टेम्परेचर बढ़ा। जब टेम्परेचर बढ़ा तो यहाँ जो लिक्विड एच थी, एच ई थी, वो क्या बन जाएगी, थोड़ी बहुत गैस बन जाएगी, थोड़ी बहुत तो गैस बन जाएगी और प्लस द्रव पहले से है ही। मैंने क्या बताया कि जैसे ही इसको अनुचुंबकित करते, ये अनुचुंबकित नाम है, इसको चुंबकित करते हैं तो यहां पर जो लिक्विड हीलियम थी, कहां से आई थी वो, इधर से आई थी, वो थोड़ी गैस बन जाएगी, थो-, थोड़ी द्रव बन जाएगी। अब अपना काम क्या होता है कि इस सारे सिस्टम को इधर से बाहर निकाल देते हैं। तो इसको थोड़ा हटा रहा हूं। ये नेक्स्ट स्टेप में दोबारा सुनो एक मिनट के लिए, दोबारा बोल रहा हूं। सबसे पहले इसके अंदर द्रव एच ई प्रवाहित किया, सबसे पहले द्रव एच ई प्रवाहित किया तो ये ठंडा हो गया, आपने प्रवाहित कर दिया, यानी इसका और इसका टेम्परेचर क्या हो गया, बराबर हो गया। फिर आपने चुंबकीय क्षेत्र अप्लाई किया, अप्लाई किया तो ये चुंबकित होगा, चुंबकित होगा तो यहाँ का टेम्परेचर बढ़ेगा, यहाँ का टेम्परेचर बढ़ेगा तो यहाँ जो इधर से एच ई डाली थी आपने द्रव लिक्विड एच ई, वो थोड़ी बहुत गैस में बदल जाएगी और ज़्यादातर क्या है, द्रव में है। उस गैस और द्रव दोनों जो हैं वो इधर से निर्वात में भेज देते हैं। निर्वात में भेजने का मतलब यह है कि उसको बाहर निकाल देते हैं और यहां कर देते हैं, निर्वात कर देते हैं। क्या कर देते हैं, निर्वात कर देते हैं। तीसरी स्टेप में निर्वात जब जैसे करते हैं <coughs> तो देखो इसका टेम्परेचर है इस द्रव एच ई के बराबर हो जाएगा, इसका और इसका टेम्परेचर क्या हो जाएगा, थोड़ी देर में बराबर हो जाएगा। यानी ये ड्यूअर फ्लास्क में जो एच ई है इसके साथ ये तापीय संतुलन में आ जाएगा। बात क्लियर होगी, यानी ठंडा हो चुका है।
लिक्विड एच है तो ये ठंडा हो चुका है। अब क्या करते हैं कि अचानक अचानक आप बी को जीरो करते हो। बी को जीरो करने का मतलब आप क्या कर रहे हो, डीमैग्नेटाइजेशन कर रहे हो। अचानक आप बी जीरो करते हो तो इसका डीमैग्नेटाइजेशन होता है, और डीमैग्नेटाइजेशन होते ही इसका टेम्परेचर और कम हो जाएगा। इसका टेम्परेचर क्या हो जाएगा, और कम हो जाएगा। टेम्परेचर में जो परिवर्तन है वो अपन तापमापक कुंडलियों से अपन ज्ञात कर लेते हैं। तो देखो my dear students, इस प्रकार से अपन ये एक थ्योरी, थ्योरी तो चलो अगले में नेक्स्ट वीडियो के अंदर करूंगा। अब तक आपने क्या सीख लिया, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, गौर करना बात पे, सीधा सीधा आ जाता है और करने में कोई दिक्कत भी नहीं आती। एक डायग्राम बनाना है और ये उपकरण के बारे में पहले बता दिया और अब किसके बारे में बता दिया, विधि किस प्रकार से है। तो लास्ट में इसका टेम्परेचर कम होएगा अपना। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, धन्यवाद।